हेलो एवरीवन, तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में अपन कुछ चीज़ों को लेकर डिस्कशन करेंगे, ठीक है। अपन इसमें जानने वाले हैं कि ऑर्डर ब्लॉक जो होता है वो कैसे काम करता है, इंटरनल एक्सटर्नल अपन सारे order blocks के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है कि जो मार्केट है अपना जो रन होता है वो कुछ इस तरीके से रन होता है। मार्केट क्या करता है, अप जाता है, हल्का सा डाउन आता है करेक्शन करने के लिए, मार्केट अप गया, हल्का सा करेक्शन करने के लिए डाउन आया, ठीक है। मार्केट सेम इसी तरीके से रन होता रहता है अगेन एंड अगेन, ठीक है, नो डाउट। इस तरीके से मार्केट का पूरा फॉर्मेट रन होगा। अब यहाँ पे हुआ क्या, मार्केट जब चलता गया again and again by side में, तो ये हो गया अपना बॉस, ये भी बॉस हो गया, सारे के सारे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर है, ठीक है। ये ऑलरेडी लास्ट वीडियो आप जाके देख लेना, उसमें मैंने सारी चीजें पढ़ा रखी है आपको, ठीक है। अब मार्केट क्या हुआ कि ये हाई पॉइंट तक गया, ठीक है। हाई पॉइंट जाने के बाद मार्केट ने क्या किया कि इसके हाई को भी ब्रेक कर दिया और यहाँ पर ये वन आवर का एक ऑर्डर ब्लॉक था, या इसको फोर आवर का ऑर्डर ब्लॉक मान लीजिए, ये फोर आवर के ऑर्डर ब्लॉक में टैप करके मार्केट ने रिसेंट वाला लो ब्रेक कर दिया, ठीक है। यानी कि मार्केट अगर रिसेंट वाला लो आपका ब्रेक कर रहा है तो उस मार्केट को आप कह सकते हैं कि यहाँ पे आपका मार्केट ने इंड्यूसमेंट ले लिया, देन ये आपका हाई कंफर्म हो गया ये पॉइंट, ठीक है। आई होप इतना आप समझ चुके होंगे। अब अपने पास क्या है, ऑर्डर ब्लॉक है काफी सारे। फर्स्ट ऑर्डर ब्लॉक है ये, ये सेकंड ऑर्डर ब्लॉक है, थर्ड ऑर्डर ब्लॉक है, फोर्थ ऑर्डर ब्लॉक है, ठीक है। अब इनमें से मेजरली अपने को देखना है कि कौन सा ऑर्डर ब्लॉक अपने लिए काम करेगा, ठीक है। तो वो सारी चीजें अपन जानेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो चारों ऑर्डर ब्लॉक है इसमें से मैनुअली जो आपके लिए काम करेगा सबसे अच्छा पहला ऑर्डर ब्लॉक है, यानी कि एक रिसेंट वाला ऑर्डर ब्लॉक और एक आपका एक्सट्रीम ऑर्डर ब्लॉक काम करेगा। ये दो ऑर्डर ब्लॉक आपके मेजरली काम करेंगे, ठीक है। ये दो ऑर्डर ब्लॉक काम करने के साथ साथ पहली कंडीशन तो मैंने आपको समझा थी कि कौन से ऑर्डर ब्लॉक पे आपको बाय की एंट्री लेनी है, अगर आपका मार्केट बाय साइड में जाना चाहता है या आपका मार्केट सेल साइड में जाना चाहता है तो उस टाइम पे आपको कौन सी एंट्री लेनी है, ठीक है। दोनों ऑर्डर ब्लॉक मैंने आपको समझा दी प्रॉपरली, ठीक है। अब जानेंगे कि ऑर्डर ब्लॉक आखिरकार वर्क करेंगे तो करेंगे कैसे, ठीक है। तो सबसे पहले मान लीजिए आपके पास ये पॉइंट है, ये यहाँ पे है, कुछ इस तरह आगे पीछे कर लेते हैं इनको, ठीक है, और ये आपका यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ पे हुआ क्या है, अब देखिए आपका मार्केट डाउन था, अप गया, हल्का सा मार्केट डाउन गया, देन अप गया, फिर मार्केट डाउन आया। अब ये देखिए इस वाले हाई का जो है उसको मार्केट ने अभी तक ब्रेक नहीं किया है, ठीक है। यानी कि आपका ये जो पुल बैक बचा हुआ है ये बिल्कुल सेफ बचा हुआ है, ठीक है, ये आपका वैलिड पुल बैक है। दूसरी चीज, अगर आपका वैलिड पुल बैक है, आप देखना जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है। दूसरी चीज, एक बार आपको यहाँ पे ये भी ध्यान रखना है कि जब आप एंट्री वगैरह प्लान करेंगे तो यहाँ पे ऑर्डर फ्लो जो है ये आपका कंप्लीट ऑर्डर फ्लो बनेगा, ठीक है। ये ऑर्डर फ्लो भी आपका अभी तक सेफ है। और ये ऑर्डर फ्लो कैसे मार्क करते हैं मैं बता देता हूँ। यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपका कंप्लीट ऑर्डर फ्लो है, ठीक है। अब पॉसिबिलिटी है कि मार्केट अगर आपका इस ऑर्डर फ्लो में आता है तो हो सकता है कि यहाँ नीचे आए ना, आपका मार्केट सीधा यहीं से बाई साइड में चले जाए, ठीक है, पॉसिबिलिटी है। क्यों? क्योंकि ये ऑर्डर फ्लो आपका फ्रेश ऑर्डर फ्लो अभी तक, ठीक है। अगर मान लीजिए ये कैंडल ये यहाँ पे विक भी आ जाती, कैंडल की जरूरत नहीं, अगर विक भी आती तो अपन ये कंसीडर कर सकते थे कि यहाँ पे ये जो ऑर्डर फ्लो है ये कंप्लीटली आपका अनफ्रेश हो चुका है, ये अब इतना काम नहीं करेगा, अब आपका ये लास्ट वाला जो ब्लॉक है ये काम करेगा, ठीक है, ये चीजें हैं। अगर मान लीजिए आपके साथ अगर ऐसा होता है कि जो मिड वाला ऑर्डर ब्लॉक है, ठीक है, इसको थोड़ा सा हटा देते हैं, साइड कर देते हैं इसको भी, ये इक्वल बन जाते हैं, ठीक है। देन कुछ ये कुछ इस तरीके से इसको हटा ही देते हैं पूरे को, ऐसा समझते हैं। ये हाई पॉइंट बनता है आपका, यहाँ से ट्रेड जाती है, ठीक है। मैं इधर ड्रॉ कर देता हूँ एक बार आपको समझाने के लिए। तो यहाँ से क्या हुआ कि आपका मार्केट बाई साइड में गया, हल्का सा डाउन आया, मार्केट अप गया, डाउन आया, मार्केट अप गया, डाउन आया, देन मार्केट अप गया, ठीक है। अब समझिए यहाँ पे भी आपका ऑर्डर ब्लॉक पेंडिंग पड़ा हुआ है, यानी कि ये सेकंड केस है, यहाँ पे भी पेंडिंग है ऑर्डर ब्लॉक, यहाँ पे भी पेंडिंग है, ठीक है। तो इस केस में आपको क्या करना है कि दोनों ऑर्डर ब्लॉक को अगर आप लेना चाहते हैं, प्रॉपर तरीके से एंट्री का अगर आप प्लान कर रहे हैं, तो दोनों ऑर्डर ब्लॉक में से जो नीचे वाला ऑर्डर ब्लॉक यानी कि एक्सट्रीम ऑर्डर ब्लॉक है, ये आपका बेटर तरीके से वर्क करेगा, ठीक है। काम ये भी करेगा, ऐसा नहीं कि वर्क नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि इसमें ऑर्डर फ्लो पेंडिंग है पूरा का पूरा आपका, इसमें भी ऑर्डर फ्लो आपका पूरा का पूरा पेंडिंग पड़ा हुआ है, ठीक है। बट यहाँ पे एंट्री मॉड्यूल भी आपको बना के देखने, जो हमने आपको सिखाए हुए हैं लास्ट वीडियो, आप जाके देख लेना। ये कुछ इस तरीके का वन मिनट टाइम फ्रेम पे एंट्री मॉड्यूल आपको देखना है, ठीक है। अगर इस एंट्री मॉड्यूल को आपने देखा और फॉलो किया तो आपकी एंट्री यहाँ पे कभी भी गलत नहीं होगी, ठीक है। अब मान लीजिए आपका ये वाला ऑर्डर ब्लॉक तो चलो कंप्लीटली समझ में आ गया। देन मार्केट क्या करता है कि हल्का सा डाउन आता है और इस बार ऐसे बाई करके जाता है यहाँ से। तो अब क्या ये ऑर्डर ब्लॉक काम करेगा? अब इस केस में ये काम नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि इस टाइम पे यहाँ तो क्या होगा, आपका ये जो पॉइंट है यहाँ पे आ गया आपका इल्यूजमेंट, ठीक है। और यहाँ पे ये as a support and resistance के तौर पे काम करके यहाँ से आपके मार्केट ने बाई लिया है, लेकिन आपका ये जो ऑर्डर ब्लॉक है अभी तक भी फ्रेश है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ से कुछ नहीं होगा, यहाँ से मार्केट आएगा कुछ इस तरीके से हल्का सा आपको दिखाएगा, ठीक है। आपको हल्का सा यहाँ से बाई की एंट्री दिखाएगा, हो सकता है यहाँ पे बाई जैसा कुछ दिखाए, देन आपका ये ऑर्डर ब्लॉक तोड़ देगा और आपका एसएल उड़ा देगा मार्केट, ठीक है। तो इन चीजों का ध्यान रखना है आपको। तो जो मैनुअली आपका ऑर्डर ब्लॉक काम करेगा, ये जो सबसे एक्सट्रीम ऑर्डर ब्लॉक है ठीक है, ये आपका मेजरली काम करेगा ये वाला पॉइंट, ठीक है। और ये जो रिसेंट वाला ऑर्डर ब्लॉक है ये काम करेगा। रिसेंट और एक्सट्रीम इन दोनों पे आपको ज़्यादा फोकस करना है। अगर फिर भी आप एंट्री लेना चाहते हैं तो आपको छोटे टाइम फ्रेम में स्विच हो जाना है, यानी कि फाइव मिनट वगैरह या पंद्रह मिनट वगैरह, इन दोनों टाइम फ्रेम में से आप किसी भी टाइम फ्रेम को सिलेक्ट कर सकते हैं, या तो फिफ्टीन मिनट या फिर फाइव मिनट टाइम फ्रेम को आप सिलेक्ट कर लेना, ठीक है, जिससे कि आपका जो एंट्री है वो बेटर तरीके से क्लियर हो जाए, ठीक है। अब इन चीज़ों को अगर अपन थोड़ा सा चार्ट में देखें तो बेटर तरीके से समझ में आ जाएगा आप आपको। अब अपन चार्ट में चलते हैं थोड़ा सा, ठीक है। चार्ट में आपको सारी चीज़ें समझा देता हूँ मैं वन बाय वन करके, जिससे कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। तो ये अपना चार्ट है, अभी मैंने एंट्री प्लान करी है यहाँ पे, अभी तक एग्जिट एंट्री यहाँ पे पुट नहीं किया मैंने अभी तक, बस मैं इसको वेट एंड वॉच कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पे हुआ क्या है आखिरकार, ये रिसेंट वाला जो चार्ट है जीबीपी यूएसडी का, सबसे पहले आपका मार्केट क्या करता है कि यहाँ से बाई साइड में गया, हल्का सा डाउन दिया, अप गया। मार्केट यहाँ पे क्या हुआ, डाउन आया, अप गया। मार्केट क्या है, डाउन आया, अप गया, ठीक है। अब यहाँ पे मार्केट का सिनेरियो बार बार वही वही बन रहा है और यहाँ पे क्या एक पॉइंट ऐसा है जहाँ मेरे को लगता है कि मार्केट आएगा। क्यों आएगा मैं बता देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे एक चीज़ देखनी है कि यहाँ पे जो अपना लंदन सेशन था, ठीक है, लंदन सेशन जो था उसका यहाँ पे रेंज अपना जो था हाई ये था, और इस सेशन का अभी करंटली जो टाइमिंग है वो रनिंग में है, ठीक है। एशियन सेशन की रेंज का जो टाइमिंग है अभी करंटली रनिंग में है, तो मैं बता देता हूँ। लंदन सेशन के बाद आपका यहाँ पे क्या होगा कि ये जो सेशन से सारे के सारे ये फिल होंगे, ठीक है। एशियन सेशन का हाई हो गया, लंदन सेशन करंटली रनिंग में है। अगर अपने पास अब दो चांस है कि आपका मार्केट क्या करेगा, आएगा लंदन सेशन की लिक्विडिटी लेगा कुछ इस तरीके से, देन अप जाएगा, ठीक है। यहाँ पे प्रॉपर हो सकता है कैंडल क्लोज ही ना करे मार्केट, ठीक है। तो मैं इसके वेट में हूँ कि मार्केट का जो सिनेरियो किस तरीके से रहता है। बट सेकंड कंफ्यूजन ये है कि अगर मैं यहीं से सेलिंग एंट्री डालता हूँ तो मेरे पास जो अपॉर्चुनिटी निकल जाएगी वो ये है कि एक ट्रेंड लाइन बनी हुई है। दूसरी चीज़ ये मार्केट का जो पूरा बाई है बाई डायरेक्शन में है, और ये जो चोच की लाइन है, ठीक है, अभी अभी मार्केट ने रिसेंटली यहाँ पर चेंज ऑफ स्ट्रक्चर दिया, बोस दिया है नहीं है, ठीक है, सॉरी चोच तो ऑलरेडी कर चुका मार्केट काफी टाइम पहले, तो यहाँ पे मार्केट ने क्या बोस दिया, तो इसको रिटेस्ट करने के लिए नीचे आया हल्का सा, ठीक है। मार्केट कभी भी डायरेक्टली अप नहीं जा सकता, तो उसके लिए मैं वेट कर रहा हूँ। अब दोनों कंफर्मेशन जो बेटर मिलेगा, क्योंकि अगर मार्केट मेरा ऊपर जाता है तो इस यहाँ पे इस पॉइंट पे मार्केट जाने के बाद में मेरा सिनेरियो ऐसा रहेगा कि मार्केट यहाँ पे जाए कुछ इस तरीके से विग मारे, देन डाउन आए, then I will plan entry for buy side, ठीक है। क्यों? क्योंकि फिर ये इसका जो पॉइंट है ये नीचे वाला, ये लो पॉइंट कंफर्म हो जाएगा अगर मार्केट ने इल्यूजमेंट ले लिया तो, राइट। तो मैं उसी इल्यूजमेंट का वेट कर रहा हूँ, क्योंकि बाई साइड में अगर मैं प्लान करूंगा तो आई थिंक मेरी जो एंट्रीज है वो बेटर रहेगी, ठीक है।
अब आपको अपने टॉपिक पे लेके चलते हैं, जो ऑर्डर ब्लॉक वगैरह थे उस पे चलते हैं वापस कि कौन सा ऑर्डर ब्लॉक कैसे काम करेगा कैसे नहीं करेगा, ठीक है। तो सबसे पहली चीज, एक ऑर्डर ब्लॉक तो आ, मैं बताता हूँ, एक मिनट वेट, ठीक है। सबसे पहला ऑर्डर ब्लॉक आपका ये वाला था, ठीक है, ये मार्केट ने लिया, एक्सट्रीम ऑर्डर ब्लॉक था, इसको लिया मार्केट। देखिए ये आपका रिसेंट वाला एक ऑर्डर ब्लॉक ये भी था, बट इसको मार्केट ने लिया ही नहीं है, सॉरी थोड़ा सा जी, इसको ये जो ऑर्डर ब्लॉक था मार्केट ने इसको लिया ही नहीं, इसको डायरेक्टली मार्केट ने उड़ा दिया। तो ये आपका ऑर्डर ब्लॉक वर्क नहीं किया यहाँ पे, ठीक है, ये प्रॉपरली वर्क ही नहीं किया ऑर्डर ब्लॉक। उसके बाद अगर आगे चलते हैं तो ये ऑर्डर ब्लॉक अभी भी आपका पेंडिंग पड़ा हुआ है, ठीक है। उसके बाद और कौन सा ऑर्डर ब्लॉक है, उसके बाद ये वाला ऑर्डर ब्लॉक है, यहाँ पे मार्केट आया, हल्का सा रिसेंट वाला ऑर्डर ब्लॉक को मार्केट टैप किया, देन मार्केट अप गया, ठीक है। उसके बाद और कौन से ऑर्डर ब्लॉक बचे हुए चलिए देखते हैं। उसके बाद ये देखिए, ये सेल साइड में ऑर्डर ब्लॉक ये था, इसको मार्केट ने रेस्पेक्ट किया, डाउन गया, ठीक है। डाउन जाने के बाद क्या हुआ, नीचे वाला जो ऑर्डर ब्लॉक था ये वाला, इसको मार्केट ने यहाँ पे लिया, ठीक है, देन मार्केट अप गया। अब देखिए जो ऊपर वाला ऑर्डर ब्लॉक बचा हुआ है, इसको मार्केट ने बिल्कुल भी रेस्पेक्ट नहीं किया, हल्का सा यहाँ पे देखिए थोड़ा सा डाउन दिया, देन मार्केट डायरेक्टली बूम। तो ये सारी चीजें आपको देखनी पड़ेगी। उसके बाद ये ऑर्डर ब्लॉक पूरा का पूरा पेंडिंग पड़ा हुआ है अभी तक, ठीक है। और ये अपना नेक्स्ट ऑर्डर ब्लॉक है, ये भी कंप्लीट पेंडिंग पड़ा हुआ है अपना ऑर्डर ब्लॉक, ठीक है। बट मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, यहाँ पे ये ऑर्डर ब्लॉक फिल हो चुका है रिसेंट टाइम के तौर पे अगर देखा जाए तो। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर अपन इस कैंडल को यहाँ तक लेते हैं, ठीक है, तो ये एज ए काफी टाइम हो चुका है। बट ऑर्डर ब्लॉक की देखें तो ऑर्डर ब्लॉक यहाँ पे अभी तक फिल ही नहीं हुआ है आपका, ठीक है। तो अब आपको पॉसिबिलिटी देखनी है कि आपका मार्केट आएगा तो इसमें रुकेगा, यहाँ पे रुकेगा, यहाँ से बाई करना है, कहाँ से बाई करना है, वो सारी चीजें आपको कंसिडर करनी पड़ेगी जब आप एंट्री प्लान कर रहे होंगे उस टाइम पे, ठीक है। सेम यही चीज, ये रिसेंट वाला एक ऑर्डर ब्लॉक ये पेंडिंग पड़ा हुआ है, एक यहाँ पे जो मैंने मार्क किया हुआ है ये ऑर्डर ब्लॉक पूरा का पूरा पेंडिंग है बड़े टाइम फ्रेम पे, ठीक है। अब इसमें से मुझे डिसाइड करना है कि इतना बड़ा तो मैं ऐसे ले ही नहीं सकता यहाँ पे कि यहाँ मैंने एंट्री प्लान कर दी या यहाँ पे एंड में भी एंट्री प्लान कर दी तो 16 पिप्स का मैं सेल लूँ, नहीं, या यहाँ पे मैंने एंट्री प्लान कर दी 6 पिप्स का, यहाँ समझ में आता है 6 पिप्स का, लेकिन यहाँ पे 16 पिप्स का समझ में नहीं आता, ठीक है। तो वो कैसे एंट्री लेंगे वो सारी चीजें आपको देखनी पड़ेगी। और वो क्या कैसे देखोगे आप, जो मैंने अभी ऑलरेडी आपको समझाया, आपको दो ही ऑर्डर ब्लॉक लेने। सबसे पहला जो रिसेंट वाला ऑर्डर ब्लॉक होगा, रिसेंट वाला ऑर्डर ब्लॉक आपको लेना है, और नेक्स्ट क्या करना है, एक्सट्रीम वाला ऑर्डर ब्लॉक लेना है। प्लस उसके साथ साथ आपको एक चीज और देखनी है, क्या देखनी है कि आपका जो ऑर्डर फ्लो है, ठीक है, ऑर्डर फ्लो यहाँ शॉर्ट में लिख देता हूँ, ऑर्डर फ्लो किसमें पेंडिंग पड़ा हुआ है वो चीजें आपको देखनी है। मैं बता देता हूँ, अगर ऑर्डर फ्लो आप नहीं जानते तो ऑर्डर फ्लो देखिए यहाँ पे पूरा पेंडिंग पड़ा हुआ है अभी तक, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक ये जो जोन है इसका ऑर्डर फ्लो यही है, तो इसमें मार्केट आएगा देन बाई की पोजीशन जरूर आपको देखे जाएगा।
ठीक है। अगर मैं यहाँ पे ट्राई करता, ठीक है, सॉरी यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं, हम्म, ये देखिए ये ऑर्डर फ्लो जो बचा हुआ है मेरा ये वाला, ठीक है, इसमें जब भी मार्केट आएगा तो मैं क्या करूंगा, यहाँ से बाय की प्लानिंग करूंगा एक बार, ठीक है। तो यहाँ पे ऑर्डर फ्लो में देखिए मेरा मार्केट आया, ये देखिए ऑर्डर फ्लो में काफी टाइम तक सस्टेन किया और ऑर्डर फ्लो में सस्टेन करने के बाद अच्छी खासी एंट्री, लेकिन आपको इतने बड़े नहीं लेने, ऑर्डर फ्लो के अंदर भी जो आपका Order Block है उसके अंदर आपको एंट्री लेना है, ठीक है। तो आई होप ये जो सारी चीजें मैं आपको बता रहा हूँ समझ में आ चुकी होगी, ठीक है। और इसी के साथ अपन जल्दी मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में जिसमें आपको काफ़ी अच्छी चीज़ें बताई जाएगी। Thank you so much everyone.